नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों हिंदु धर्म में दान का बहुत अधिक महतो है कहते हैं कि कोई भी भूजा दान के बिना पूरी नहीं होती और दान करने से पुराने बापों का आसर खतम हो जाता है और हमारे पुन्य में बढ़ोत्री होती है लेकिन कई बार दान करने में भी confusion हो जाता है कि किस समस्या के लिए हमें किस प्रकार का दान करना चाहिए ताकि हमारी उस समस्या का समाधान हो सके तो आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी चीजे जिनका दान करते समय आपको ध्यान रखना है दोस्तो अगर आप अनाज का दान करते हैं तो इससे लंबे समय तक आपको सभी सुख प्राप्त होते हैं घर में सुख संप्रती पनी रहती है और अगर पानी का दान करते हैं या फिर किसी को पानी पिलाते हैं तो इससे सभी पुराने पापो का आफर खतम हो जाता है और पुन्ने में बढोत्री होने लगती है मन शान्त होता है और इससे सभी देवी देवताओं की आप पर करपा बनी रहती है अगर हम दीप दान करते हैं तो हमारी आँखों की रोसनी बढ़ती है और वहीं अगर हम तिल का दान करते हैं तो हमें संतान सुख मिलता है अगर कोई वेक्ति भूमी दान करता है तो उसकी सभी इच्छाएं पूरी होती है सोना दान करने से वेक्ति को लंबी आयू प्राप्त होती है और चांदी का दान करने से ऐसे वेक्ति को सुन्दरता मिलती है रोगियों को दवाईयां दान करने से हमें सभी प्रकार की रोगों से मुक्ते मिलती है तो उमीद है दोस्तों आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेधन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद